नमस्कार दोस्तों, हम आपको बता दें UPNHM CHO का रिजल्ट जारी हो गया है। Uttar Pradesh national health mission result 2019 declared हो गया है। चलिए आपको बताएंगे रिजल्ट कैसे देखते हैं। रिजल्ट देखने के लिए आपको sarkariresult.com खोलना पड़ेगा। जी हाँ, या तो दूसरी वेबसाइट आप खोल सकते हैं RojgarResult.com। दोनों ही वेबसाइट टॉप की है, नंबर 1 वेबसाइट है, सही जानकारी और सबसे तेज़ अपडेट आपको मिलेगा। तो चलिए रिजल्ट देखने के लिए आपको दोनों वेबसाइटों के किसी भी वेबसाइट को अगर आप खोलें आपको रिजल्ट सेक्शन में जाना पड़ेगा। तो दोस्तों UPNHM CHO result के लिए आपको रिजल्ट सेक्शन में जाना पड़ेगा और क्लिक करना पड़ेगा। चलिए दोस्तों, जैसे ही आप क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं UPNHM का रिजल्ट जारी हो चुका है। दो पोस्टों के लिए अलग अलग रिजल्ट हुआ था। ये पोस्ट एक 6000 वैकेंसी के लिए हुआ था, एक और वैकेंसी के लिए हुआ था। दोनों वैकेंसी का रिजल्ट जारी हो गया है। तो Uttar Pradesh national health mission result जानने के लिए करना क्या है, चलिए ये बताते हैं। रिजल्ट जानने के लिए आपको डाउनलोड रिजल्ट वाले सेक्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं दो रिजल्ट है, एक सेशन 1 का है, एक सेशन 2 का है। रिटन एग्जाम के दोनों रिजल्ट जारी हो गए हैं। आपको रिजल्ट देखने के लिए जो भी रिजल्ट हो आपका सेशन 1 या सेशन 2, आप इस पर चेक कर सकते हैं। बाई चांस अगर आपको सेशन 1 में ना मिले तो आप सेशन 2 में भी ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए हम सेशन 1 में ट्राई करते हैं, अगर नहीं रिजल्ट मिलेगा तो हम सेशन 2 में भी ट्राई करेंगे। चलिए सेशन 1 पे हम क्लिक करते हैं। ये देखिए दोस्तों, जैसे ही सेशन 1 पे हमने क्लिक किया हमसे एप्लीकेशन आईडी और डेट ऑफ बर्थ मांग रहा है। एप्लीकेशन आईडी हमारे जो हमने फॉर्म भरा तो उस पर दिया हुआ है और डेट ऑफ बर्थ आपको पता ही है, जो जिसका फॉर्म कैंडिडेट का आपको डेट ऑफ बर्थ डालनी है। चलिए सबसे पहले इसमें एप्लीकेशन नंबर डालते हैं और डेट ऑफ बर्थ डालते हैं, फिर जानते हैं देखिए आगे होता क्या है। पूरी जानकारी के लिए आपको वीडियो पूरा देखना पड़ेगा ताकि आपको सारी जानकारी सही मिल सके। दोस्तों ये देखिए हमने इसमें एप्लीकेशन आईडी डाल दिया, लेकिन डेट ऑफ बर्थ का देखिए फॉर्मेट इसमें अलग है। आपको इसी फॉर्मेट में आपको डेट ऑफ बर्थ डालना पड़ेगा। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपके लिए देख सकते हैं ये पेज ओपन हो जाएगा। इसमें आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी है, यानी पहले आप ईयर सेलेक्ट कीजिए, फिर मंथ सेलेक्ट कीजिए, फिर डेट सेलेक्ट कर देंगे तो आ जाएगा। चलिए करके दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, इसमें हमने अपनी डेट ऑफ बर्थ भी डाल दी, एप्लीकेशन आईडी भी डाल दी। अब हमको यहाँ सबमिट करना है। जैसे ही सबमिट करेंगे हमारा रिजल्ट ओपन हो जाएगा। चलिए करके दिखाते हैं, सबमिट करके आपको बताते हैं। देखा दोस्तों आपने, हमने रिजल्ट चेक किया, हमारे जिस कैंडिडेट का हमने चेक किया है वो क्वालिफाइड नहीं है, यानी not short listed. तो दोस्तों हो सकता हो आप क्वालिफाइड हो, हमारी शुभकामनाएं आपके साथ है। रिजल्ट ज़रूर चेक कीजिएगा। UPNHM का रिजल्ट पूरी तरीके से जारी भी हो चुका है, हमने आपको करके भी दिखा दिया है। तो उम्मीद है दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि रिज़ल्ट कैसे देखना है, क्वालिफाइड है कि नहीं क्वालिफाइड है, ये भी आपको पता लग गया होगा। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। बेल आइकॉन पे क्लिक कर दीजिएगा ताकि हमारी नई नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। और दोस्तों हमेशा sarkariresult.com या तो फिर RojgarResult.com खोलिएगा सबसे ज़्यादा अपडेट के लिए। जय हिंद।